तो चलो हम लोग आज सबसे पहले शुरू करते हैं कि ये इलेक्ट्रिकल चार्ज क्या होता है ठीक है इलेक्ट्रिकल चार्ज क्या होता है तो देखो वन कुलाम चार्ज को हम लोग इलेक्ट्रिकल चार्ज कहते हैं ये वन कुलाम का जो चार्ज होता है उसको हम कहते हैं इलेक 90 coulomb अब इसमें लड़ाई जगड़ा मत करना कि यहांपे प्लस रहेगा या माइनस रहेगा हम सिर्फ मान की बात कर रहे हैं electronically no doubt की electronically negative होता है तो यह charge negative होना चाहिए लेकिन हम इस negative sign की बात नहीं कर रहे ह। हम सिर्फ क्या बात कर रहे है की electron पर charge कितना होता है ठीक है अब ज़रा तुम इस charge की unit देखो इस charge के गर तुम unit देखोगी पूरा का पूरा मान देखो तो वो क्या है 1.6 into 10 to power minus 19 कुलाम है अब ये सोचो कि ये कितना छोटा राशी है अगर तुम इसको ऐसे लिखना चाहोगी तो पता है कि इस ऐसे लिखोगी ये 1.6 लिख दोगी उसके बाद इसको जब तुम लिखना चुरू करोगी तो ये 0.00000 कितनी बार 19 बार जाएगा अब जब सोचोब इसको तुम multiply करोगी इसके साथ तो ये एक से बहुत कम हो गया ना ये तो ये पूरी संख्या कितनी हो गई एक से बहुत कम हो गई इसका ये मतलब हुआ कि इतने सारे ChArges को कितनी बार कितनी बार लेना पड़ेगा ताकि ये कितना हो जाए ये मिल करके पूरे के पूरे एक कुलाम हो जाए जो तुम देख रहे हो है ये बहुत छोटा चार्ज है बहुत ही छोटा 10 to power minus 19 कुलाम चार्ज है ये मात्र एक इलेक्ट्रॉन पर इतना चार्ज होता है तो अगर तुमको इस चार्ज को आपस में जोड़ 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 करके 1 कुलाम चार्ज तक पहुचना है तो संख्याएं बढ़ेंगे ने इलेक्ट्रॉन की तो सवाल में क्या पूछा गया है कि इलेक्ट्रिक चार्ज में कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं तो हमारे पास एक सिंपल सा कॉंसेप्ट ये है कि तुम पूरा चार्ज निकालने के लिए जितनी सारी संख्यां हैं electron की उनको electron के charge से गुड़ा कर दो तो अगर तुमको charge कितना प्राप्त करना है एक column प्राप्त करना है और electron के संख्या निकालनी है और अगर तुमको ये जो electron है इसका charge ये जो e है ना ये actually electronic charge का symbol है ध्यान देना यह E क्या है, यह यहाँ पर electron को नहीं show कर रहा है, यह electronic charge की value को show करता है, ठीक है, अब E से confuse मत होना, electrical पढ़ रही हो, तो यह E हमारा electron का charge है, math पढ़ होगी तो यह E क्या हो जाएगा, napier's constant, पढ़ाय जाए तुमको न, इसकी value हो जाएगी 2.7, correct, तो यह अलग है, math में अलग हो अब क्या बचा, सिर्फ संख्या है बची, इस संख्या को उठा के आ नीचे कर दो, तो एक बटे 1.6 into 10 to power minus 19 आ जाएगा, वो कितना आ जाएगा, n की value, अब यहाँ पर तुम ज़रा बात समझो, यह जो minus 19 है, 10 to power minus 19, इसको तुम उपर कर दो, तो जब इसको उपर करोगी तो एक में तुम एक दश्मनाओ छे से भाग दो, अब भाग कैसे देंगे, बहुत सारे बच्चों को दिक्क दश्मनाओ भाग देने से, तो सबसे पहले इसको तुम दश्मनाओ बार ले जो, एक सुन्ने बढ़ जाएगा, ठीक है, यह फिर एक और तरीका है, इसको समझने का, तुम एक काम करो, तुम यहाँ पर दस से गुड़ा कर दो, यहाँ पर दस से गुड़ा कर दो, तो इस से इस वाले का डेसिमल तो हट जाएगा, यह सोला हो जाएगा, और यह हो जाएगा दस, सीधी बात, तो इसको अब तुम क्या करो कि तुम इस दस में सोला से भाग दो, तो 1 सूलाच से भाग मत दो, अब तुम 16 से भाग दो तो अभी भी 10 चोटा ये, दसमनो बार जा नहीं पड़ेगा दसमनो बार जब जाओगी तो एक सुनने बढ़ जाएगा यहाँ अब 16 का पहाडा पड़ो कितनी बार कितनी बार जाएगा यह 16,90 तो 6 बार जाएगा 16,90 हो जाएगा अब यहाँ पे 4 बचा ठीक है अब यहाँ पे 10 मलों लगाने जुरत नहीं है अब आटो माटिवा पे 10 मलों बढ़ जाएगा 20 नहीं बढ़ जाएगा 16,38 16,38 नहीं 16,32 ठीक है 8 बार जाएगा अब 16,85 होता है ठीक है अब तुम देखो कि यह पूरा-पूरा कड़ गया अगर यह पूरा-पूरा कड़ गया तो यह कितने की वैल्यू आई है यह वैल्यू आई है सिर्फ इतने की 1 बाई 1.6 की तो हम लिख देंगे 0.6 कितना है आँए आंसर 6,25 6,25 गोड़े कितना है दस के गाते 19 यह 19 था न अब जड़ा देखो यह जो 0.6,25 है इसमें इस दस्मिलो को थोड़ा हटा दिया जाए थोड़ा से इधर कर दिया जाए तुम चाहओ तो पूरा हटा दो दस्मिलो यहां से 3,0 यहां से निकाल लो मतलब इसको तुम 16 कर दो 10 यहां से लिखना है वो तो अपने बड़िबन करता है ना मतलब यह कहना चाहते हैं 6.025 इंटू 10 टू पावर 19 लिखा हुआ है इसको तुम कई तरीके से लिख सकती हो अगर यहां से तुम 1 0 यूज करती हो मतलब 10 टू पावर 18 के रूप में लिखती हो तो सिर्फ 10 मलो एक एक बार शिफ्ट होगा तो उत्तर आएगा 6.25 अगर तुम यहां से 2 0 यूज करती हो मतलब 10 टू पावर 17 के रूप में लिखती हो तो यह हो जाएगा 62.5 लेकिन अगर तुम यहां से 3 0 यूज कर लेती हो मतलब 10 टू पावर 16 के रूप में लिखती हो तो यह कितना हो जाए इंजिनियर ये एक constant data होता है इसको याद रखना चाहिए जैसे कि हम लोगो g की value याद रखना है न 9.81 meter per second square 6.25 exact आ रहा है क्यों हम लोगा कट गया था न 16.85 बारे पूरा कट रहा है न अज चलो ठीक है अगर हमसे कहीं गलती हुआ होगा तो ये nearest value तुमारी यही रहेगी ठीक तो कोई बात नहीं ये nearest value है 6.24 भी ओके है 10 to power 18 इसको तो में बार अपने से divide रखना चेक कर लेना ठीक है calculator से कि ए exact कित्ता दे रहा है वैसे गलती तो हो सकती है हमसे division करने में चलो समझ में आ गई बात न बोलो इसमें कहां नहीं समझ में आया संख्या निकलने आ गई कैसे ही संख्या निकले गया चलो ठीक है अब जो अगला तुम question पूछ रही थी वो question किस बारे में था इसके ठीक पहले वादा question क्या था अच्छा तो अभी उसको शोड़ दो अभी उसको देखे नहीं है उसके पहले लाक्वेशन क्या था हाँ हाँ तो ओम पूछ लाक्वेशन तो बहुत इज़ी था उसमें तो खाली यह पूछा कहता न कि मतलब वी बराबर आई यह रोंस लो होता ही हमारा अब इसको जो तुमारा पहला option था वो option गलत था जो बी option था उसमें लिखावा था वी बराबर आई यार और जो सी option था उसमें लिखावा था वी प्रपोर्शनल आई तो यह दोनों सही हो गए इसलिए option डी में लिखावा था बी और सी वो थार गरेक्ट है ना चलो तो इसमें यह हो गया इसके ठीक पहला question क्या था हाँ अब देखो अब वो पूछ रहा है इस्थैतिक बिजली किस से उत्पन होती है तो अब यह जो इस्थैतिक बिजली होती है पहले समझें कि वो होता क्या है ठीक है अचा बाकी जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे है वो लोग समझें कि हम लोग कर क्या रहे है हम लोग पूरा SSC JE का UP PCL का बिहार PCL का और जो भी related JE के exams होते हैं electrical engineering में सब लोगों के लिए जो सारे questions होते हैं हम लोग one by one by one by one वही सारे questions ले करके और उनी concepts को हम लोग यहाँ पर discuss कर रहे हैं इससे क्या होगा concept भी तयार होगा जल्दी जल्दी और सारे के सारे questions भी लग जाएंगे ठिक तो हालां कि हम तीन चार दिन पढ़ाने के बाद से यह वीडियो बनाना शुरू किये हैं यह series इसलिए दो तीन वीडियो चूड़ गया है कोई बात नहीं आप लोग जितना से वीडियो बन रहा है वहां से देखना चुरू कीजिए चलो अब हम लोग शुरू करते हैं अब देखो esthetic विड़ियोत क्या होता है देखो इसको esthetic क्यों करते हैं क्को हम लोग उस विड़ियोत की बात कर रहे हैं जहां पर charge चले गा नहीं रुचा रहेगा अब जर्रा समझेव यह दो तरहीके से हो सकता है अक्सर तुम ऐसा सुनी होगी, जैसे हम लोग भजपन में करते भी थे, कि एक कंगी ले लो, कंगी इंगलिश में कौम कहते हैं, इसको अपने बाल में, मतलब मानलो कि यह कोई परसन है, इसका यहाँ पर बाल है, अब इस कंगी को लेगर के अपने बाल में रगड़ो, तो इस कंगी पर आएं होंगे, अभी फिलहाल हम को यह याद नहीं कि क्या होता है, कौन से लेक्ट्रोन किस पर जाते हैं, लेकिन हुआ यही होगा, जैसे तुम यह भी सुनी होगी कि कांच होता है, मतलब कांच, उसको जब तुम फर पर, फर मतलब वो जो soft soft कपड़े होता है, उन समशी और नहीं है, कौन सा positive, कौन सा negative, लेकिन होगा कि कि electron transfer हो जाते हैं, अब electron की transfer होने की वज़े से क्या होता है, कि कोई एक चीज, मतलब दोनों ही साथ साथ में, charge हो जाते हैं, ठीक है, तुम को याद होगा, हम लोग ऐसा करते थे, कंगी लो, बाल पे रगड़ो, तो उ static condition में, charge भाएगा नहीं, लेकिन हम लोग इसको charge कर दिये, तो रगड़ने से ऐसा हुआ न, तो घर सण हो गया, अब ज़र और समझो, एक चीज होती है, induction, induction को हिंदी में क्या कहते हैं, हम बूल रहे हैं, प्रेरण, ठीक है, प्रेरण कहते हैं, अब देखो, यह जो यह से, तुम पहले से charge लेकर के आ गई कहीं से, अब साथ में, पास में, कोई एक neutral object रखो, neutral मतलब उदासीन object रखो, उदासीन का क्या मतलब होता है, एक ऐसा pin रखो जो उदासीन है, उदासीन का मतलब क्या होता है, उसका total charge 0, किसी body में total charge अगर 0 है, इसका ये मतलब नहीं ह है कि body के अंदर electron और proton नहीं है, इसका क्या मतलब है, electron प्रोटन तो हैं, लेकिन वो दोनों बराबर संख्या में है, जितना proton है, उतना ही electron है, अब क्या होगा, जब तुम किसी positive charge को पास में ले जाओगी, तो अंदर में जहां जहां भी negative charge बैठे हुए हैं, वो इस positive charge के attraction की वज़ा से, एक side आ जाते हैं, वो चाहते हैं कि इसमें, मतलब jump करके इसमें चिपक जाएं, लेकिन body तो अभी ऐसी है, नहीं, body थोड़ी दूर है, इतना बड़ा भी strong force नहीं है कि इसको खीच के निकाल लेगा electron, तो क्या होता है कि अब, और same time प एक और शिच क्या होगा, जो positive लोग होंगे, वो प्रतिकरसन की वज़े से एक side हो जाएंगे, तो इसका मतलब, जब भी होगा, तो जब कोई positive charge किसी उदासीन वस्तू के पास रखोगी, तो minus वाले इस side आ जाएंगे, और plus वाले इस side आ जाएंगे, तो तुम देखो, पहले ये body उदासीन थी, लेकि समझो 3D में, दो plate देते हैं, एक plate को हम लोग किसी प्रकार से positive charge दे देते हैं, positive दो या negative दो कुछ भी दो, कोई एक variety दे दो, अब दूसरे plate में क्या होता है, कि charge देते ही, एक side उसके negative charge आ जाएगा, और दूसरे side positive charge आ जाएगा, फिर हम लोग क्या करेंगे, जो दूसरा plate है उसको हम लोग धर्ती से जोड़ देते हैं, इसको कहते हैं, अर्थिंग, अब देखो यहाँ पर बहुत जबर्यस प्रक्रिया होती है, जो बच्चे भूल जाते हैं, क्या प्रक्रिया होती है, जब भी तुम इस condition में धर्ती से जोड़ोगी, तो दो ही चीज possible है, एक चीज यह हो सकता है, कि या तो धर्ती से एलेक्ट्रॉन प्लेट तक जाएं, या तो यहां से एलेक्ट्रॉन धर्ती तक आएं, दो ही किस हो सकता है, लेकिन कहां कि एलेक्ट्रॉन आएंगे जाएंगे, वो कैसे डिपेंड करेगा, अब ज़रा तुम दिमाग लगाओ, यह जो कर दी हो, इसलिए धर्ती के सारे लेक्ट्रोंस आ करके इस positive वाले को खतम कर देंगे neutral कर देंगे इसका मतलब अब तुम्हारे पास जो plate बचेगा उस plate पर सिर्फ और सिर्फ negative charge ही available रहेगा, अब तुम देखो इस वाले plate पर positive charge available था और अब इस वाले plate पर के पास capacity है इतने charge को store करने की समझ गई? चलो, अब अगला question क्या था?